हेलो दोस्तों दोस्तों संदीप भैया का तीसरा एपिसोड All In मैंने जस्ट अभी अभी देख कर कंप्लीट किया। And let me tell you दोस्तों, इसका जो लास्ट वाला सीन था, मतलब जब ये शो पास्ट में चल रहा होता है, 2014 में जब चल रहा होता है, तो जो लास्ट वाला सीन था जब संदीप भैया थोड़ा झल्ला कर गुस्से से कहते हैं कि मर गया संदीप भैया, कोई नहीं कर रहा है यहाँ तैयारी, वो सीन क्या था भाई क्लियर नहीं हो पाया, कुछ समझ नहीं आ रहा है। एंड वो सीन मुझे यार अब एक्साइट कर रहा है कि इसका चौथा एपिसोड मैं जल्द से जल्द देखूँ, तब क्लियर हो पाए कि एक्चुअली वो क्या था। उन्होंने जवाब कुछ और दिया एंड उनके रिएक्शंस कुछ और थे। जब आप देखेंगे तो समझ पाएंगे कि जवाब क्या दिया एंड रिएक्शन क्या था, तो वो कुछ समझ नहीं आया, मतलब वो क्यों था वो जो भी था। एंड यार पहली दफ़ा मुझे ऐसा फील हुआ, एस्पिरेंट्स मैंने देखा है, एस के सर की क्लास देखा है एंड कोटा फैक्ट्री देखा है, ये देखा है, एंड अब मुझे पहली दफ़ा ऐसा फील हुआ कि पहले पंद्रह बीस मिनट तक ज़्यादा कुछ खास यहाँ पर नहीं हुआ, मतलब बहुत ही ज़्यादा एंगेजिंग नहीं हुआ, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं हुआ। एंड ऐसा मुझे फील हो रहा था कि मैं थोड़ा थोड़ा डिसकनेक्टेड सा फील कर रहा हूँ इस एपिसोड के साथ, क्योंकि कहानी के नाम पर ज़्यादा कुछ नहीं हो रहा है। एंड संदीप भैया ने मन बना लिया कि उनको अपनी कोई तैयारी करनी है, प्रीलिम्स उनको निकालना है, क्रैक करना है। एंड उसके बाद अगर प्रीलिम्स निकल गया तो उनको अब मेंस की तैयारी के लिए राजेंद्र नगर जाना है, ओल्ड राजेंद्र नगर जाना है, जिसका पैकेज है, मेंस का जो पैकेज है वो है साठ हज़ार रुपये का, सिक्सटी थाउजेंड का। एंड उनके पास जो बजट है वो कम है। तो उसके बाद वो कुछ गणित लगाते हैं, अपना पैसे की जुगाड़ करने की कोशिश करते हैं। एंड उसके बाद जो भी चीज़ें हुई वो आप देख पाएंगे इस एपिसोड में। तो कहानी के नाम पर ज़्यादा कुछ नहीं हुआ, लेकिन हाँ जो भी हुआ वो इंपॉर्टेंट था, ज़रूरी था। एंड कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगा कि थोड़ा सा ये बड़ा एपिसोड हुआ, जितना यहाँ पर कवर किया गया है, जितना स्टोरी लाइन को कवर किया गया उससे थोड़ा सा मुझे बड़ा फील हुआ, लेकिन नेवरदलेस बोर नहीं करेगा आपको। आप थोड़ा डिस्कनेक्टेड सा फील कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको मतलब बोर होने लगो या या आपको ये लगे कि भाई मुझे को अब इसको नहीं देखना है, या उस तरह की चीज़ें नहीं थी। लेकिन हाँ थोड़ा ठंडा फील हुआ पहले फर्स्ट फर्स्ट हाफ में, लेकिन उसके बाद जब वो प्रीलिम्स का जो भी हुआ टू वीक्स लेटर स्क्रीन पर लिख कर आता है, तो वहाँ से दोबारा से अपनी रफ्तार पकड़ता है, वहाँ से दोबारा से ये अच्छा हो जाता है। तो ये चीज़ यहाँ पर अच्छी थी। एंड जैसा कि मैंने कहा फर्स्ट हाफ यार थोड़ा और बेहतर हो सकता था, काफ़ी बेहतर हो सकता था। तो ये था। बाकी यार जैसा कि मैंने कहा कहानी के नाम पर ज़्यादा कुछ यहाँ पर नहीं हुआ। एंड यार कुछ मोमेंट थे। अब चूँकि हमको सबको पता है कि इसका जो मतलब जो कैरेक्टर्स हैं यहाँ पर, आरुषि है, संदीप भैया है, उनका जो फ्यूचर है वो प्रेजेंट, मतलब जो प्रेजेंट है उनका 2014 में जो चल रहा है उसका जो फ्यूचर आने वाला है, प्रेजेंट इन लोगों का जो है अभी के हिसाब से, वहाँ पर संदीप भैया ए एल सी एंड वो I R F officer बन चुके हैं, I R S officer बन चुके हैं। तो यहाँ पर मतलब अब रिजल्ट क्या आना है वो तो हमको पता है, अभी नहीं होगा तो अगली बार हो जाएगा, उनको पास होना है, उनको क्लियर करना है, उनका निकल जाना है, तो ये हमको पता है। तो हाँ इतना ज़रूर है कि अभी हुआ कि नहीं हुआ ये आपको थोड़ा थ्रिल कर सकता है या टेंस कर सकता है या क्यूरियस कर सकता है या एक्साइट कर सकता है, लेकिन हो जाना है ये हमको पता है। ये सबसे बड़ा स्पॉइलर इसका इन्होंने पहले ही आउट कर दिया। तो ये है। बाकी अंत में जो चीज़ें हुई, मतलब उनका जो बिहेवियर था कि मर गया संदीप भैया, तो वो यार कुछ मतलब समझ नहीं आया कि वो क्यों था।
यह हो सकता है कि उन्होंने कुछ और सोचा हो एंड उनका हुआ कुछ और हो। A L C assistant labour commissioner का जो भी था वो ठीक था। तो पहली बार मुझे तो ऐसा लगा कि थोड़ा सा डिप, थोड़ा सा डल था फर्स्ट हाफ इस तीसरे एपिसोड का। So 3.3 stars out of 5 इस तीसरे एपिसोड के लिए, All In के लिए मुझे कहीं ना कहीं अच्छा लगा एंड फर्स्ट हाफ के बाद अच्छा हो जाता है और ज़्यादा बेहतरीन कह सकते हैं कि और ज़्यादा बेहतर हो गया है, ऐसा कह पाएंगे। तो ये है भाई, मुझे अच्छा लगा कहीं ना कहीं। एंड जो लेंथ थी I guess थोड़ी सी कम हो सकती थी, 5-7 मिनट कम किया जा सकता था, मुझे ऐसा फील हुआ। बाकी आपने देखा है ये एपिसोड तो लिख के बताना आप लोगों का इस पर क्या टेक। एंड मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ जब इसका चौथा एपिसोड आएगा। हो सकता शायद ये 10 या 11 तारीख को आना होगा चौथा एपिसोड एंड फाइनल एपिसोड आएगा 14 जुलाई को। तभी देखते हैं कि क्या निकल कर आता है, वो सब क्या था क्यों था, तभी पता चलेगा। सो अपना टेक लिख बताना मेरी तरफ से 3.3 स्टार्स आउट ऑफ 5 इस तीसरे एपिसोड के लिए। एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को video. And this is NiteshAnand signing up, thank you. And yes, Sandeep भैया का जो वो सीन था, मतलब जो वो गंगा किनारे बैठे हुए थे वो सीढ़ियों पे एंड उनका फ़ोन आता है एंड उनकी जो एक्सप्रेशंस थे, जो एक्टिंग थी, जो फेस फेशियल एक्सप्रेशंस थे, भाई सब ऑसम थे, आउटस्टैंडिंग थे, बेहतरीन थे। मज़ा आता है उनको स्क्रीन पर देखकर, बेहतरीन परफॉर्मेंस दिए Sunny Hinduja ने, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दिए भाई साहब, बेहतरीन परफॉर्मेंस दिए। एंड इसी वजह से, उनकी एक्सेंट की वजह से, उनकी एक्टिंग की वजह से ये कैरेक्टर संदीप भैया कैरेक्टर एस्पिरेंट्स का, इस दुनिया का, इस यूनिवर्स का मोस्ट फेवरेट कैरेक्टर बन चुका है, जिसकी भाई मतलब कमाल की एक्टिंग की है उन्होंने। सो ये है अपना टेक लिख के बताना एंड संदीप भैया पर, उनकी एक्टिंग पर, Sunny Hinduja पर आपका टेक लिख के बताना। एंड ये है, thank you.